Hello dosto, swagat hai apka cook with Manu पर। मैं आज आपके लिए ये bakala की sabji की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे कि हमारे यहाँ तो रामफली कहा जाता है और इसके कई सारे अलग-अलग नाम होते हैं। और ये बसंत ऋतु में मिलने वाली सब्ज़ी होती है, जो कि बहुत ही कम समय के लिए मिलती है, मार्केट में आती है और बहुत ही डिलीशियस होती है। साथ ही में ये सुपर फूड में गिनी जाती है, काफ़ी healthy होती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम के बराबर मैंने ये रामफली ली थी, जो कि इस तरीके की होती हैं, और यहाँ मैंने इस तरीके से इन्हें काटा है। तो आप नाइफ़ का यूज़ करें या नेल का यूज़ भी कर सकते हैं और छोटे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं या फिर इतना बड़ा ही रहने दे सकते हैं। यदि ये एकदम सॉफ्ट है तो इसमें जो है ये धागा जो होता है, इसका रेशा जो होता है वो निकल नहीं निकलेगा, और यदि ये थोड़ी हार्ड है तो रेशे निकलेंगे। नाइफ़ से इस तरीके से दोनों किनारों को हमें कट करके खींचना है। यदि इसमें रेशा होगा हार्ड वाला तो वो निकल जाएगा, नहीं होगा तो नहीं निकलेगा। तो यहाँ पे इसी तरीके से सारी जो ये रामफली है इन्हें मैंने रेडी कर लिया है। और कुछ जो फलियाँ थी वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो गई थी, बड़ी हो गई थी, जिनके बीज जो थे काफ़ी बड़े हो गए थे। तो इन फलियों को मैंने जो है सिर्फ बीज बीज निकाल करके ले लिया है। फलियों का कलर थोड़ा चेंज हो गया था, थोड़ी काली भी हो गई थी, तो उन्हें मैंने नहीं लिया है। तो इस तरीके से देखिए सब्ज़ी को मैंने रेडी करके ले लिया है। तो चलिए अब हम यहाँ पर इसकी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, गैस को हम मीडियम पर रखेंगे और इसमें लगभग डेढ़ से दो बड़े चम्मच जितना तेल गरम कर लेंगे। तेल आप अपने इच्छा अनुसार ले सकते हैं, कम या ज़्यादा जैसा आपको पसंद है। मैंने यहाँ पे तेल को गरम कर लिया है मीडियम फ्लेम पे। इसके बाद हम इसमें एक छोटा चम्मच जितना जीरा डाल देंगे, साथ ही में डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच जितना सौंफ। सौंफ यहाँ पे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देती है, पर ये ऑप्शनल है। अब मैंने यहाँ पर प्याज ली है, तो दो मीडियम साइज़ की प्याज थी जिन्हें कि थोड़ा सा मोटा मोटा कट करके मैंने यहाँ पर डाल दिया है। सब्जियों को मैं थोड़ा बड़ा बड़ा कट कर रही हूँ सारी सब्जियों को, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप चाहें तो सब्जियों को छोटा भी कट कर सकते हैं। प्याज को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई किया है। इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ हरी मिर्चें, लहसुन और अदरक। तो दो हरी मिर्चें हैं, पाँच छः लहसुन हैं जिन्हें कि कट कर लिया है, और आधे इंच अदरक का टुकड़ा होगा जिसे कि ग्रेट करके ले लिया है। तीनों चीज़ों को डाल देंगे, मिक्स करेंगे और हल्का सा गोल्डन होने तक हमें सारी चीज़ों को मीडियम या लो फ्लेम पे चलाते हुए पका लेना है। जैसे ही हम देखेंगे कि ये हल्के हल्के से जो है गोल्डन होना शुरू हो गए हैं, इस स्टेज पे जो हमने रामफली रेडी करके रखी हुई थी ये डाल देंगे यहाँ पर।
तो सारी की सारी रामफली मैंने यहाँ पर डाल दी है और अब हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और गैस का फ्लेम आप चाहें तो लो कर सकते हैं, मैंने तो मीडियम फ्लेम पर ही रखा है और मिक्स करते हुए चलाते हुए लगभग छः से सात मिनट तक हमें इसे फ्राई कर लेना है यहाँ पर। और ध्यान रखें कि जो प्याज है वो जलना नहीं चाहिए। यदि आपको लगता है प्याज जल रही है तो आप थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं या फिर टमाटर भी डाल सकते हैं। छः से सात मिनट तक यहाँ पर देखिए इन्हें फ्राई कर लेने के बाद ये इस तरीके से दिखाई दे रही है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। सबसे पहले मैंने एक छोटा चम्मच जितना नमक डाला है, आधा छोटा चम्मच जितना गरम मसाला, धनिया पाउडर ले लेंगे एक छोटा चम्मच, हल्दी पाउडर डालेंगे हम एक चौथाई छोटा चम्मच और डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर जो कि है आधा छोटा चम्मच। मसाले आप रेगुलर सब्जी में जितना डालते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और ध्यान रखें यदि आपको लग रहा है कि मसाले जल सकते हैं तो आप पानी स्प्रिंकल कर सकते हैं। आलू डाल देंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इन्हें भी मैंने लंबा लंबा कट करके ले लिया है। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे यहाँ पे इन्हें मिक्स कर लिया है, फ्राई कर लिया है मैंने। और अब हम डालने वाले हैं टमाटर। तो दो बड़े लाल टमाटर मैंने लिए हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से सब्ज़ी को फैला देंगे और इसके बाद टमाटर जो है मैं ऊपर से सिर्फ डाल रही हूँ, इसके बाद मिक्स नहीं कर रही हूँ। यदि आपको लगता है कि आपकी जो कढ़ाई है, सब्ज़ी है वो जल सकती है तो आप इसे मिक्स करके कवर करके पकाएं। मुझे पता है कि गैस एकदम लो पर रखूँगी और थिक बॉटम वाली कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ तो सब्ज़ी जलेगी नहीं, तो इसीलिए मैंने इसी तरीके से डाल करके कवर करके लगभग 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ दिया था। आप बीच में चला सकते हैं यदि आपको लगता है कि सब्ज़ी जल जाएगी नीचे से तो। 10 से 12 मिनट बाद हम देखें तो यहाँ पे सारी सब्ज़ी हमारी जो है अच्छी तरीके से कुक हो गई है। इस स्टेज पर हम सबसे पहले टमाटर को देखें तो देखिए टमाटर एकदम परफेक्टली कुक हो गए हैं, आलू भी सॉफ्ट हो गए हैं और रामफली भी। तीनों चीज़ें चेक कर ली हैं यहाँ पर मैंने। आप चाहें तो टेस्ट भी कर सकते हैं रामफली को, रामफली के बीज को। अब हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे हम और ये एकदम टेस्टी, डिलीशियस और हमारी झटपट सब्ज़ी बन करके रेडी हो गई है। लास्ट में गैस का फ्लेम बंद करेंगे, ऊपर से डालेंगे धनिया पत्ता और इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठे या पूरी के साथ सर्व कीजिए। साथ में मैं थोड़ी सी यहाँ पर कसूरी मेथी भी डाल रही हूँ। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद डाली है मैंने, आप चाहें तो जो है पहले भी डाल सकते हैं यदि आपको लगे तो। सब्ज़ी गर्म है अभी, ये जो है टेस्ट एडजस्ट हो जाएगा, कसूरी मेथी अलग फ्लेवर नहीं देगी। अच्छी तरीके से दोनों चीज़ों को मिक्स कर लिया है। उसके बाद सब्ज़ी को मैंने सर्व कर लिया है। बहुत ही टेस्टी होती है ये सब्ज़ी और बहुत ही कम समय के लिए मार्केट में आती है, तो आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए, बहुत ही यम लगेगी। Thank you for watching this video. जल्दी मिलते हैं।